नमस्कार, आप सभी का स्वागत है Bhagyam में। मैं हूं पंडित चंद्रशेखर शर्मा। दर्शकों, सबसे पहले हम बात करते हैं आज के दिन के panchang की। आज दिनांक है 2 जुलाई सन 2023, विक्रम संवत 2080 चल रहा है। आषाढ़ मास है, शुक्ल पक्ष है, ग्रीष्म ऋतु है, तिथि आज की चतुर्दशी है और आज का वार है रविवार। आज के नक्षत्र की बात करें तो ज्येष्ठा नक्षत्र दोपहर एक बज के अट्ठारह मिनट तक है। आगे मूल नक्षत्र रहेगा जो पूरे दिन है और पूरे रात्रि है। योग शुक्ल है शाम सात बज के पच्चीस मिनट तक, आगे ब्रह्म योग है। तो योग की दृष्टि से आज का दिन बहुत ही शुभ योग कारक है। अच्छे अच्छे काम करेंगे तो अच्छे फल प्राप्त होंगे, यश दिलाने वाले काम करेंगे तो बहुत अच्छा रहेगा क्योंकि आज प्रसिद्धि का दिन है। करण गर है सुबह नौ बज के उनचास मिनट तक, आगे वणिज करण रहेगा। सूर्योदय का समय दर्शकों सुबह पांच बज के छब्बीस मिनट का था और सूर्यास्त का समय शाम सात बज के तेईस मिनट का है। आज का राहु काल दोपहर बाद साढ़े चार बजे से लेकर शाम छह बजे के बीच है। इसे पूरी तरीके से टाल दीजिएगा क्योंकि इसमें कोई शुभ कार्य शुरू नहीं करते हैं और लंबी यात्रा पर निकलना नहीं चाहिए। अभिजीत मुहूर्त आज ग्यारह बज के सत्तावन मिनट से दोपहर बारह बज के बावन मिनट के बीच है। दिन में दो बार दुष्ट मुहूर्त भी रहेंगे, ध्यान से समझ के इनको टाल दीजिएगा। ये है शाम को पांच बज के इकतीस मिनट और शाम छह बज के सत्ताईस मिनट। आज का दिशा शूल दर्शकों पश्चिम दिशा में है, तो पहली कोशिश तो यही करेंगे कि पश्चिम दिशा की यात्रा को टालें, लेकिन अगर जाना बहुत जरूरी है, अनिवार्य यात्रा है, तो परिहार करके निकलें। परिहार बहुत सरल है, पश्चिम की ओर मुख कीजिए, थोड़ा सा घी दलिया या फिर पान खाकर पहले पांच कदम पीछे चलिए और अपने हृदय में भगवान श्री राम या अपने अपने इष्ट का ध्यान करें और उनसे इस यात्रा में साथ चलने का आग्रह करें और फिर इस यात्रा पर निकलें तो आपकी ये यात्रा बहुत ही सुंदर रहेगी और दिशाशूल आपको बिल्कुल भी परेशान नहीं करेगा। आज का शुभ समय दर्शकों यानी आज का सदुपयोग करने का समय है सुबह सात बज के तीस मिनट से दोपहर बारह बज के बीस मिनट तक, फिर दोपहर दो बज के पंद्रह मिनट से तीन बज के पचास मिनट तक, फिर शाम सात बज के तीस मिनट से रात्रि नौ बज के तीस मिनट तक। ये तीनों कालखंड बहुत ही शुभ है बाकी पूरे दिन की अपेक्षा। अच्छे एफर्ट्स करें, कोई बिजनेस डील करें, कोई रिश्ते की बात चलाएं तो इन समय का ध्यान रखते हुए करेंगे तो आपको फल अच्छे मिलेंगे। आज की चंद्र राशि दर्शकों वृश्चिक है, दोपहर एक बज के अट्ठारह मिनट तक आगे धनु राशि आ जाएगी। चंद्रमा धनु राशि में प्रवेश करेंगे दोपहर में, जिससे आज का ये दिन सभी बारह राशियों के लिए कुछ इस प्रकार रहने वाला है। सबसे पहले बात करते हैं मेष राशि की। तो मेष राशि वाले आज स्वास्थ्य लाभ करते हुए नजर आएंगे। छोटी मोटी कोई बीमारी चल रही थी उसमें सुधार आएगा। वृष राशि वाले ध्यान रखें, आज आप अपने आप को बहुत ज्यादा थकाने वाले ऐसे कोई काम ना करें जो स्वास्थ्य पर असर डाल दे आपके। मिथुन राशि वाले लेन देन के मामले में लाभ उठाते हुए नजर आएंगे। कर्क राशि वाले जल्दबाजी में लिए गए निर्णयों से नुकसान उठा सकते हैं, तो कुछ भी करें सोच समझ के करें। और सिंह राशि वाले घर में चल रहे तनावपूर्ण माहौल से आएंगे बाहर, आपके घर की स्थिति सुधरेगी। कन्या राशि वाले लड़ाई झगड़े से रहें दूर, किसी और की मुसीबत अपने गले में बिल्कुल ना लें।
तुला राशि वाले हर प्रकार से आगे बढ़ते हुए नजर आ रहे हैं। वृश्चिक राशि वाले अपने एफर्ट्स का जबरदस्त रिजल्ट मिलता हुआ देखकर होंगे प्रसन्न। धनु राशि वाले किसी बड़ी समस्या से बचते हुए दिखेंगे। मकर राशि वाले इन्वेस्टमेंट में रिस्क आज बिल्कुल ना लें और कुंभ राशि वाले नई नौकरी पा सकते हैं या फिर उनको प्रमोशन का कहीं ना कहीं से चांस मिल सकता है। मीन राशि वाले जो किसी उपलब्धि के पीछे बहुत समय से भाग रहे थे उनको मिल सकती है उम्मीद की कोई किरण। दर्शकों, आप बात करते हैं आज के दिन के ज्ञान चर्चा पर, जो कि आपकी हमारी अंत्यदृष्टि प्रज्ञा को जागृत करेगी। फिर आगे समझेंगे उन विशिष्ट उपायों को जो जीवन को सुगम, सुरक्षित, सुंदर बना देते हैं, सफल बना देते हैं, समस्याओं से बाहर ला देते हैं। अंत में करेंगे आज के दिन की ज्योतिष मंत्रणा और समाधान। दर्शकों, घर में बच्चे वही सीखते हैं जो बड़े करते हैं और समाज में सामान्य जन वही करते हैं जो सफल व्यक्ति, राजनेता, सेलिब्रिटीज और संत महात्मा इत्यादि करते हैं या फिर कहते हैं। संस्कृत में एक आती है सूक्ति कि महाजनों ये न गता सह पंथा, यानी बड़े लोग जिधर से गए हों वो रास्ता बन जाता है। इसलिए बहुत बड़ी जिम्मेदारी होती है घर में बड़ों की और सफल व्यक्तियों की समाज में कि वो अपने आचरण से आदर्श प्रस्तुत करें। इसे भगवत गीता में भगवान श्री कृष्ण ने यूं कहा कि यद्यता चरति श्रेष्ठस तत्त देवेतरो जनय स यत प्रमाणम कुरुते लोकस्तद अनुवर्तते। यानी श्रेष्ठ पुरुष जो जो आचरण करते हैं दूसरे सामान्य जन भी वैसा ही आचरण, वही काम करते हैं। जो उदाहरण या प्रमाण श्रेष्ठ मनुष्य सामने रखते हैं वही सामान्य जन अनुसरण करने लगते हैं। इसलिए श्रेष्ठ जन का ये दायित्व है कि धर्म और नैतिकता की साकार मूर्ति बनकर नई पीढ़ी और समाज को उचित मार्गदर्शन दे। तो यह आज की ज्ञान चर्चा का सार है कि घर में इंस्ट्रक्शंस मत दें बच्चों को, एग्जाम्पल्स क्रिएट करें। यानी अपने आचरण से आप अच्छी अच्छी चीज़ें करेंगे, बच्चे वही चीज़ आपको देख कर रिपीट करेंगे। आप पूजा पाठ करेंगे, बच्चे भी वही करेंगे। आप अपने स्वास्थ्य का ध्यान रखेंगे, योग करेंगे, एक्सरसाइज करेंगे तो बच्चे वही सीखेंगे। तो दर्शकों, आप बात करते हैं उन विशिष्ट उपायों पर जो आपकी सभी प्रकार की समस्याओं के सरल समाधान कर देते हैं और जिन्हें करके आप असफलता अड़चनों को जीवन में बहुत पीछे छोड़ते हुए सफलता की ओर दृढ़ता से, तेज गति से, कॉन्फिडेंस के साथ अग्रसर होते हैं। सबसे पहले बात करते हैं उनकी जिनकी आज जन्मदिन है। तो जिन जिन लोगों का जन्मदिन है, सुबह भगवान सूर्य को रोली, लाल फूल और थोड़ा सा गुड़ मिलाकर जल में और भगवान सूर्य को अर्घ दें। उसके बाद में सुबह दस बज के पंद्रह मिनट के करीब एक नंदी जी को सवा किलो दलिया और सवा पाव गुड़ खिलाएं, उनको प्रणाम करें। फिर भगवान शिव जी के मंदिर में सवा किलो गेहूं दोपहर डेढ़ से ढाई बजे के बीच में अर्पित करके आएं और इसके बाद में दोपहर चार बज के तीस मिनट से शाम छह बजे के बीच में आप कुष्ठाश्रम में जाएं, वहां भोजन, वस्त्र, इस प्रकार की जो जरूरत की चीजें हैं उनकी सहायता करके आएं। ये सारे काम अगर आप करेंगे, निश्चित रूप से पत्रिका में संतुलन आएगा, आपकी जन्म पत्रिका में जीवन में आगे बढ़ने के मार्ग खुलेंगे, बहुत ही सुकून शांति मिलेगी, ईश्वरीय अनुकंपा मिलेगी।
ऐसे दर्शकों, जो छात्र सरकारी नौकरी की तैयारी कर रहे हैं या फिर सरकारी नौकरी में कार्यरत जो लोग हैं उनको कोई विभागीय परेशानी आ रही है तो उनको चाहिए कि आज दोपहर डेढ़ से ढाई बजे के बीच में दोपहर में पांच वृक्ष लगाएं बिल्व के, यानी बिल्व के पांच पौधे लगाएं, उनकी सुरक्षा यानी ट्री गार्ड और जल इत्यादि की व्यवस्था कर दें। पांच पाठ आदित्य हृदय स्तोत्र के करें। साथ ही बिल्व वृक्ष की जड़ का एक टुकड़ा तांबे के ताबीज में डालकर लाल कपड़े में उसको सिलकर लाल धागे में गले में पहन लें। फिर देखिए कैसे आपको बहुत ही जबरदस्त लाभ होता है, आपकी मनोकामना पूर्ण होती है और जो जॉब में आप हैं और परेशानी में वो परेशानी भी सॉल्व हो जाती है। ऐसे जिन लोगों में आत्मविश्वास की कमी रहती हो या फिर रोग प्रतिरोधक क्षमता कम हो, हड्डियों से संबंधित कमजोरी हो, दर्द रहता हो या बहुत जल्दी थक जाने की समस्या हो, तो इसका अर्थ ये होता है कि आपकी जन्म पत्रिका में सूर्य निर्बल स्थिति में है। ऐसे में नित्य भगवान सूर्य को अर्घ देना शुरू करें। साथ ही साथ लाल पुष्प प्रसाद धूप दीप अर्पित करके नित्य एक बहुत ही विशिष्ट मंत्र की एक माला आप कुछ दिन करते रहें। थोड़े से दिनों में आप देखेंगे कि समस्याओं में मुक्ति मिल रही है, कॉन्फिडेंस बढ़ रहा है, रोग प्रतिरोधक क्षमता बढ़ रही है। मंत्र इस प्रकार है, ध्यान से समझिएगा। ओम ह्रीम ह्रीम सूर्याय सहस्त्र किरणाय मनोवांछित फलम देहि देहि स्वाहा। मंत्र फिर से समझते हैं। ओम ह्रीम ह्रीम सूर्याय सहस्त्र किरणाय मनोवांछित फलम देहि देहि स्वाहा। आप करके देखिए, बहुत बड़ा चमत्कार होगा। ऐसे जो लोग बार बार बीमार पड़ते हैं, खास करके बच्चे, उनके लिए उतारा करने का आज बहुत ही विशिष्ट दिन है, बहुत ही विशिष्ट मुहूर्त है। इसके लिए आप शाम को आठ बज के तीस मिनट पे साबुत नमक, नारियल की बर्फी, कुछ सूखे मेवे यानी ड्राई फ्रूट्स और एक कोई भी ऋतुफल, जैसे कि इन दिनों आम है, ये आप ले लीजिए और पीड़ित रोगी पर से 11 बार एंटी क्लॉकवाइज एक पत्तल में रख के इसको घुमा लीजिए। फिर इस पत्तल को किसी उजाड़ स्थान पर जाके रखाइए और बिना पीछे देखे चुपचाप घर वापस आ जाइए। किसी भी पशु पक्षी के द्वारा जब ये भोग ले लिया जाएगा यानी खा लिया जाएगा, तुरंत वो बच्चे पर से या रोगी पर से जो दैविक दोष है वो उतर जाएगा और बच्चा दृष्टि दोष जैसी समस्याओं से मुक्त हो जाएगा। तो दर्शकों, ये थे आज के वो विशिष्ट उपाय जो आपकी बड़ी-बड़ी समस्याओं को समाधान की ओर ले जा रहे हैं, आपको उन समस्याओं से मुक्त कर रहे हैं और आपके मनोकामना भी पूरी कर रहे हैं। अब बात करते हैं आपके सवालों की। आपके सवालों में आज हमारे पास जन्म पत्रिका ये हमारी दर्शक रमा जी की जयपुर से, 23 अगस्त 1986 का इनका जन्म है, सुबह छह बज के पचास मिनट का। प्रश्न किया है रमा जी ने कि प्रमोशन के योग कब हैं। देखिए रमा जी, आपके प्रमोशन के योग अगले वर्ष जून से अगस्त में बन रहे हैं, यानी सन 2024 जून से अगस्त। और एक प्रबल योग सन 2030 में आ रहा है जो आपके कैरियर को बहुत बड़ी ऊंचाई देगा। आपके कैरियर में मजबूती के लिए आप नित्य मीठे चावल गौ माता को खिलाइए, यानी थोड़े से सफेद चावल बनाइए, उसमें घी चीनी मिला के और गौ माता को खिलाइए और चंदन का इत्र भगवान शिव जी पर अर्पित करना शुरू कर दीजिए। आपकी पत्रिका में चंद्र ग्रहण दोष है, जिसकी वजह से आपको कभी किसी तरह के षड्यंत्र का शिकार होना पड़ सकता है, तो इसकी शांति अवश्य करवाइए, नहीं तो आपका प्रमोशन रुक सकता है।
आज की दूसरी पत्रिका हमारे पास आई है हमारे दर्शक सिद्धांत तलवार जी की हनुमानगढ़ से। 18 जनवरी उन्नीस सौ बानवे का इनका जन्म है, सुबह दस बज के चौवन मिनट का हनुमानगढ़। प्रश्न किया है, कानूनी समस्याएं कब समाप्त होगी? देखिए सिद्धांत जी, आपकी पत्रिका में चंद्र केतु का ग्रहण दोष है, मंगल राहु का अंगारक दोष है, शनि सूर्य की युति है आय भाव में, तो ये सब समस्याएं तो आनी थी। मामला आपका आर्थिक विवाद से शुरू हुआ होगा और आगे जाकर किसी तरह की मारपीट या इस प्रकार की कोई घटना हुई है जिससे केस और ज़्यादा गंभीर बन गया। ये मामला लंबा चलेगा क्योंकि अभी दशा अनुकूल नहीं है, संभवतः आपको इसकी परेशानी भी उठानी पड़े। अगस्त 2024 तक आप संयम बनाए रखें, शनि राहु केतु की शांति करवा लीजिए और गुरु के सात गुना जाप करवा लीजिए और एक पुखराज गले में पहन लीजिए, आपको राहत मिलेगी। बहुत बड़ी संभावना है कि आप धीरे धीरे समस्या से बाहर आ जाएं। तो दर्शकों, ये था aaj ka panchang, आज के विशिष्ट उपाय और ज्ञान चर्चा। मैं पंडित चंद्रशेखर शर्मा ये आशा करता हूं कि बताए उपायों को सही विधि सटीक समय पर करके आप पूरा पूरा लाभ उठाएंगे। और जो ज्ञान चर्चा सत्संग में हमने समझा है कि आचरण के अंदर शुद्धता और एक आदर्श जीवन बहुत महत्वपूर्ण होता है, क्योंकि उसी को हमारे बच्चे, छोटे-छोटे बच्चे देखकर सीखते हैं और उसी को समाज में दूसरे लोग भी देखकर सीखते हैं। इसे अपने जीवन में उतारेंगे, अपने जीवन को एक आदर्श जीवन में परिवर्तित करेंगे। कार्यक्रम में बने रहने के लिए बहुत बहुत साधुवाद। भगवती आप सबका कल्याण करे। जय आदिशक्ति।
गुड मॉर्निंग, मैं हूँ दीप्ति शर्मा और आप सभी का स्वागत करती हूँ News18 के हमारे इस खास कार्यक्रम Bhagyam में और Bhagyam के इस विशेष सेगमेंट में, जहाँ पर आप और हम हर रोज ऑरेकल कार्ड के जरिए जानते हैं कि आज का हमारा दिन कैसा गुजरेगा, हम ऐसा क्या करें और किन बातों को करना अवॉइड करें जिससे आज के दिन को हम और भी खूबसूरत बना सकते हैं। और इसके लिए हम 1 से लेकर 9 मूलांक तक की रीडिंग करते हैं। अगर आपको नहीं पता कि कौन सा है आपका मूलांक या आपने हमारे प्रोग्राम को नया ज्वाइन किया है तो एक उदाहरण देकर आपको समझाना चाहूंगी। अगर आपकी डेट ऑफ बर्थ है 22 यानी कि 22, तो 2 और 2 का जब आप जोड़ते हैं तो जोड़ आता है नंबर 4, तो 4 होगा आपका मूलांक। और आज की तारीख है 2 जुलाई 2023 और आज की तारीख नंबर 2 जिसके स्वामी है चंद्रमा। आप तो जानते ही हैं कि चंद्रमा जो होते हैं मन के कारक होते हैं, साथ ही साथ इनका जो तत्व होता है वो जल तत्व होता है। और चूंकि मनुष्य के शरीर में 70% जल होता है, ऐसे में कहीं ना कहीं जो मून का जो इम्पैक्ट है वो हमारे ऊपर बहुत ही ज़्यादा पावरफुल तरीके से पड़ता है, स्पेशली हमारे इमोशंस के ऊपर। देखिए, क्वांटम साइंस के अनुसार, क्वांटम फिजिक्स जो मॉडर्न साइंस है आज की, उसके अनुसार जो भी कुछ हम बोलते हैं, जो भी कुछ हमारे यहाँ वाइब्रेट करता है हमारे थ्रोट में, आपको लगता है कि आपको किसी ने नहीं सुना। इनफैक्ट अगर आप अलग से शांत बैठ के बड़बड़ा रहे हो तो भी आपको लगेगा किसी ने नहीं सुना। लेकिन क्वांटम फिजिक्स के अनुसार जो भी कुछ हम बोलते हैं वो सीधा स्टार्स में जाता है, यूनिवर्स तक जाता है। और यही तकनीक हमारी मंत्र चिकित्सा या फिर मंत्र जो हमारी एक विद्या है उसमें काम आता है। कहीं ना कहीं आज की मॉडर्न टेक्नोलॉजी भी इस बात को समझ चुकी है, जान चुकी है कि हम एक साधारण से व्यक्ति भी किस प्रकार से ब्रह्मांड में जाकर एक हलचल पैदा कर सकता है, एक तरंग पैदा कर सकता है। और इसी के ऊपर जो हमारे वैज्ञानिक थे, हमारे जो संत ऋषि मुनि थे, मैं उनको सबको वैज्ञानिक मानती हूँ। They all are the spiritual scientist. क्यों? क्योंकि कहीं ना कहीं उन्होंने बहुत बहुत वर्षों पहले, जो कि कहीं ना कहीं आज जाके साइंस जिस चीज़ को प्रमाणित कर रहा है, वो सब कुछ हमारे वेदों में उन्होंने पहले ही दे दिया कि किस प्रकार से मंत्रों के मा-, माध्यम से चैंटिंग करके हम किस प्रकार से ब्रह्मांड से जो एनर्जी है हम वहाँ पर अपनी एक ऊर्जा को कलेक्ट कर सकते हैं और राइट मोमेंट पर उस एनर्जी को हम बुला के अपनी बॉडी में उसको हम स्थापित कर सकते हैं। उस ऊर्जा का जो उपयोग है, उस वाइब्रेशन का जो उपयोग है, वो हमारे जीवन में किसी भी प्रकार के ब्लॉकेज को क्लियर करने में कर सकते हैं, किसी प्रकार के स्वास्थ्य लाभ के लिए कर सकते हैं, धन लाभ के लिए कर सकते हैं। हर प्रकार की व्यवस्थाओं के लिए हम अलग-अलग मंत्रास की चैंटिंग करके और उसका उपयोग कर सकते हैं, उसका लाभ हम उठा सकते हैं। अब हम आज जानते हैं कि मूलांक एक के लिए हमारे एंजल्स, हमारे एंसेस्टर्स हमें आज क्या गाइड कर रहे हैं। आज 2 जुलाई 2023 के लिए और मूलांक एक के लिए हमको कहा जा रहा है, मैजिक गार्डियन का कार्ड है, unlock the magic within. आपको कहा जा रहा है मूलांक एक के जातकों को कि आपकी जो पर्सनालिटी है वो बहुत ही, आपका व्यक्तित्व जो है वो आकर्षक व्यक्तित्व है। कहीं ना कहीं आपके भीतर एक इस प्रकार की आकर्षण शक्ति है कि आपके अंदर ऐसी क्वालिटी है जिससे आप भीड़ से थोड़े अलग हो जाते हैं। कहीं ना कहीं इसके कारण, इस शक्ति के कारण बहुत सारे जो लोग हैं वो ईगोइस्टिक भी होते हैं मूलांक एक के जातक। तो यदि इस ऊर्जा का आपने सदुपयोग किया, इसको आपने ईगो में ना ले जाकर अगर आपने वास्तविकता में इसकी ऊर्जा को पहचाना, तो सोचिए आप कितने अच्छे लीडर बन सकते हैं। आप बहुत सारे कार्यों को अपने अनुसार करवा सकते हैं और कर सकते हैं। You have that ability.
आइए जानते हैं मूलांक दो के लिए हमारे एंजल्स, हमारे एंसेस्टर्स हमें आज क्या गाइड कर रहे हैं 2 जुलाई 2023 के लिए। और जो तारीख है वो भी है नंबर दो और मूलांक दो की रीडिंग हम करने जा रहे हैं। और हमको कहा जा रहा है मूलांक दो के लिए, देखिए दो कार्ड्स आज निकल रहे हैं। पहला है हाई प्रीस्टेस का और दूसरा है समर का कार्ड। देखिए जब हम मून की बात करते हैं तो मून स्वाभाविक सी बात है कि साइकिक एनर्जीज का कार्ड है, साइकिक पावर्स का कार्ड है। तो मूलांक दो के जो जातक हैं उनसे कहा जा रहा है कि आज के दिन की जो आपकी एनर्जीज हैं वो बहुत अच्छी हैं। आपकी जो कहते हैं ना सिक्स सेंस, आपका जो इंट्यूशन पावर है वो आज बहुत पावरफुल रहने वाली है। हो सकता है कि किसी व्यक्ति या घटना के बारे में आपको पूर्वाभास हो जाए, आपको प्रतीत हो जाए कि इस व्यक्ति के साथ मुझे काम भी करना है कि नहीं करना है, प्रोजेक्ट मुझे करना भी है कि नहीं करना है, मेरा करियर, मेरे रिलेशनशिप, जो भी कुछ कई चीज़ों के बारे में आपको पूर्वाभास हो सकता है, आपको पहले से गाइडेंस मिल सकती है। तो आज इस प्रकार की पावर आप अपने अंदर महसूस करेंगे। साथ ही साथ आप भावनात्मक रूप से अपने आप को थोड़ा आज मजबूत रखने की कोशिश कीजिएगा। जितना हो सके आपको वाटर इंटेक करना है। जब आप पानी ज़्यादा पीते हैं तो कहीं ना कहीं आपकी बॉडी का जो बैलेंस है वो ब्रह्मांड के बैलेंस के बराबर आपका बना रहता है, क्योंकि चंद्रमा का इम्पैक्ट पड़ता है ना, और आज दिन भी उन्हीं का है। तो कहीं ना कहीं आपको कहा जा रहा है कि ऐसा करने से क्या होगा कि आप बहुत ज़्यादा आज के दिन को एंजॉय कर पाएंगे। आइए जानते हैं मूलांक तीन के लिए हमें परमात्मा, हमारे एंजल्स, हमारे एंसेस्टर्स आज हमें क्या गाइड कर रहे हैं। और आज यानी कि 2 जुलाई 2023 मूलांक तीन के लिए हमसे कहा जा रहा है, ट्रेडर एंड ग्रेट टीचर का कार्ड है। आपको कहा जा रहा है कि सबसे पहले आज के दिन आपको थोड़ा सा वित्तीय संबंधी मामलों में सावधानी बरतनी जरूरी है। किसी को भी उधार ना तो दें और ना ही उधार लें। और अगर किसी प्रकार का पेंडिंग अगर बकाया है कहीं पर कि आपको किसी से पैसे लेने हैं, तो आज आप बड़े ही प्रेम भाव के साथ अपने पैसे जो हैं उसको लेने का प्रयास करें, आपको सफलता मिल सकती है। और साथ ही साथ ये भी कहा जा रहा है कि जो भी अगर आपको किसी का देना है तो कोशिश कीजिए कि आज जो है वो आप कर्ज उतार सके। आज का दिन अच्छा है और अगर आप ये काम करते हैं तो बहुत सारी जो आपकी ब्लॉकेजेस हैं वो ऑटोमेटिकली रिलीज होना शुरू हो जाएंगे। साथ ही साथ आपको ये भी कहा जा रहा है कि जो भी कोई आप काम कर रहे हैं, आपका जो एनर्जी एक्सचेंज जो बन रहा है, जब आप उसमें क्लियर रहेंगे तो कहीं ना कहीं आपको जो है गुरु कृपा जो है वो आपको आज प्राप्त हो रही है। और उस गुरु कृपा से जो भी कुछ अनुभव आज आपके जीवन में आपको मिलने वाले हैं, आपके चाहे कार्य क्षेत्र में हो, चाहे आपके रिश्तेदारी में हो, रिलेशनशिप में हो, आज कहीं ना कहीं जो अनुभव आपको मिलेंगे वो आपके दीर्घकालीन आपके लिए लाभदायी रहने वाले हैं। आइए जानते हैं मूलांक चार के लिए हमें परमात्मा, हमारे एंजल्स, हमारे एंसेस्टर्स आज हमें क्या गाइड कर रहे हैं आज 2 जुलाई 2023 के लिए। और मूलांक चार के लिए हमें कहा जा रहा है आपको सबसे पहले तो कहा जा रहा है मूलांक चार के जातकों को, क्योंकि आज के जो दोनों कार्ड्स निकले ना एक साथ, ये प्रोटेक्शन पर फोकस कर रहे हैं। वाहन चलाने में आज आपको सावधानी बरतनी है। छोटी मोटी एक दुर्घटना का जो है आ रहा है इंट्यूशन, तो कहीं ना कहीं आपको ऐसा कोई भी कार्य नहीं करना है। आ बैल मुझे मार वाली परिस्थिति में आपको आज नहीं रहना है, तो आपको ध्यान रखना है। चोट वोट लग सकती है, थोड़ा सा उस विषय का भी आज आप ध्यान रखें। और साथ ही साथ स्पेशली कहा गया है कि आपको सुख शांति बनाए रखना है, किसी प्रकार से कलेश का वातावरण आपको घर में या आसपास नहीं रखना है। किसी प्रकार का अगर कलेश होता है तो लंबी यात्रा नहीं करनी है, ऐसा करने से आपको बचना है। आइए जानते हैं मूलांक पांच के लिए हमें परमात्मा आज क्या गाइड कर रहे हैं 2 जुलाई 2023 के लिए। और मूलांक पांच के लिए हमको कहा जा रहा है, आज मूलांक पांच के लिए हमसे कहा जा रहा है, हर्मिट का कार्ड है, आपको कहा जा रहा है कि आज के दिन आपको कोशिश करना है कि नई शुरुआत करनी है, अपनी एनर्जीज को आपको रिचार्ज करना है। इसका मतलब दोस्तों साफ है कि पिछले कुछ दिनों से जो आपका एक पैटर्न चला आ रहा है, एक जो रवैया, एक ढर्रा चला आ रहा है काम को करने का, उससे आपको एक ब्रेक लेना है। आज कहीं ना कहीं आपको एक भाग दौड़ भरी जिंदगी से या उथल पुथल से थोड़ा सा आज आपको शांति में आना है, अपने पुराने पैटर्न्स को आपको ब्रेक करना है, क्योंकि अगर आपको अपने पुराने पैटर्न से सफलता नहीं मिल रही है, that means कि कहीं ना कहीं आपके उस पैटर्न में कोई ना कोई कमी है। तो आपके काम करने के तरीके को आपको बदल के देखना चाहिए, क्या पता कि उसको बदलने से आपको लाभ हो सके। आइए जानते हैं मूलांक छः के लिए हमें हमारे एंजल्स, हमारे एंसेस्टर्स आज हमें क्या गाइड कर रहे हैं 2 जुलाई 2023 के लिए। और मूलांक छः के लिए हमको कहा जा रहा है, हाई प्रीस्ट का कार्ड है, आपको कहा जा रहा है कि आज के दिन की आपकी ऊर्जाएं बहुत अच्छी हैं, लेकिन आपको क्या करना है कि कोई भी आप काम स्टार्ट करते हो ना और उसको पूरा नहीं करते हो, बीच में छोड़ के नया काम हाथ में ले लेते हो। कहीं ना कहीं दोस्तों पुराने लोगों ने एक बहुत अच्छी बात कही है कि अगर आप चार जगह खड्डा खोदोगे तो कहीं से पानी नहीं निकलेगा, एक जगह अगर आप चार बार खड्डा खोदोगे तो अवश्य ही पानी आपको मिल सकता है। तो उसी थीम पर आपको काम करना है, आपको अपने लीक से नहीं हटना है, आपको अपने करियर में, आपकी लाइफ में आपको फोकस रहना है। क्या चाहिए, जस्ट फोकस ऑन it. और आपको क्लियर कहा जा रहा है कि आपकी एनर्जीज इतनी पावरफुल है कि जो आप चाहते हैं उसे आप क्रिएट कर सकते हैं। तो कम से कम जो इंटेंट कर रहे हैं उस पर तो फोकस रखिए। आप एक चीज के ऊपर अपना पूरा ध्यान केंद्रित करें, उनको प्राप्त करने में लग जाएं, सफलता अवश्य आपको मिलेगी। आपका दिन शुभ हो। आइए जानते हैं मूलांक सात के लिए हमारे एंजल्स, हमारे एंसेस्टर्स हमें आज क्या गाइड कर रहे हैं 2 जुलाई 2023 के लिए। और मूलांक सात के लिए हमसे कहा जा रहा है, आज मूलांक सात के लिए तीन कार्ड आए हैं। क्या बात है, आज तो कार्ड्स की भरमार हो रही है। पहला कार्ड है एयर गार्डियन का, दूसरा है ड्रम का और तीसरा है अर्थ गार्डियन का। कहीं ना कहीं आपको एक वास्ट जो है नॉलेज आज आपके कार्ड से आपको मिल रही है। तो सबसे पहला कार्ड आया है एयर गार्डियन का। क्लियर सी बात है, आपको कहा जा रहा है कि थोड़ा सा अपने थॉट प्रोसेस के अंदर आपको बदलाव लाने की जरूरत है। अगर आपको लगता है कि आपके मन मुताबिक सफलता आपको नहीं प्राप्त हो पा रही है या लोगों का जो रवैया आपके साथ आपके मुताबिक नहीं हो रहा है, आपके अनुकूल नहीं हो रहा है, लोग जो है आपके विचारों से अपने आप को पूरी तरह से जो है डिफेंड आपको कर रहे हैं, तो आपको क्या करना है, सबसे पहले अपने परसेप्शन को चेंज करना है। क्योंकि जब ये कार्ड आ रहा है तो वो क्लियर आपको कह रहा है कि बुरा जो देखन मैं चला बुरा न मिलिया कोई, और जो जग ढूंढा आपने तो मुझसे बुरा ना कोई। तो वास्तविकता में जो कुछ बाहर घटित हो रहा है वो हमारा अपना मिरर इमेज है और आपको सबसे पहले अपने खुद के थॉट प्रोसेस और विचारों में थोड़ा सा परिवर्तन लाना होगा, इस पर ध्यान दें। और जब आप परिवर्तन लेकर आएंगे तो उस वक्त आप जो भी कुछ प्लानिंग करेंगे, अपना लक्ष्य बनाएंगे, वो अवश्य ही आपका पूर्ण होगा, बल्कि लोग आपका साथ देंगे उस कार्य को पूर्ण करने के लिए। इसके अलावा ये भी कहा जा रहा है कि जब आप आगे ग्रो करेंगे तो बहुत ज़रूरी है आपके लिए ग्राउंडेड भी होना। आइए जानते हैं मूलांक आठ के लिए हमें परमात्मा आज क्या बता रहे हैं। एंजल एंसेस्टर्स आज 2 जुलाई 2023 के लिए, और इसके अंदर आपको कहा जा रहा है मूलांक आठ के लिए गाइड किया जा रहा है। ट्रेडर का कार्ड है, आपको स्पष्ट कहा जा रहा है कि वित्तीय संबंधी मामलों में सावधानी बरतें, विशेष तौर पर वो लोग जिनका की व्यवसाय है, जिनका ट्रेडिंग का काम है। आज का दिन अच्छा गुजरने वाला है, बशर्ते कि पैसे पर थोड़ी सी निगरानी रखी जाए। साथ ही साथ अगर आप ऐसे कोई व्यापारी हैं जो कपड़ों का कार्य करते हैं, कपड़ों का कार्य है या आपका जो है आयात निर्यात का जो कार्य है, तो उसमें भी थोड़ा सा आपको सावधानी बरतने की आवश्यकता है। और आपको ये भी कहा जा रहा है कि किसी भी प्रकार का आपको लेन देन करने में आज सावधानी बरतनी है। पैसा किसी को आज उधार ना दें और आप ना ही किसी से उधार लें। कहीं इन्वेस्टमेंट पैसे का आज आप करने से बचें, क्योंकि थोड़ा सा ध्यान रखें कि जितना भी पैसा आप दे रहे हैं क्या मार्केट से आपको वैसा ही रिफंड मिल भी रहा है, इस विषय पर थोड़ा सा आपको फोकस करना है। आइए जानते हैं मूलांक नौ के लिए हमें परमात्मा आज क्या गाइड कर रहे हैं, हमारे एंजल एंसेस्टर्स आज हमें क्या बता रहे हैं 2 जुलाई 2023 के लिए। और मूलांक नौ के लिए हमसे कहा जा रहा है एनिमल गार्डियन का कार्ड है। आज के दिन आप देखेंगे कि आप यूनिवर्सल एनर्जीज के साथ बहुत ज़्यादा कनेक्शन महसूस करेंगे, प्रकृति के साथ एक अलग कनेक्शन महसूस करेंगे। आप देखेंगे कि जो स्ट्रीट एनिमल्स हैं आज आपके साथ लगाव उनके साथ आप देखने को मिलेगा। आज अचानक से जो बच्चे हैं जिनको आप नहीं जानते हैं आपको देख के मुस्कुरा देंगे। तो कुल मिला के आज की जो आपकी एनर्जीज हैं वो बहुत प्योर एनर्जीज आ रही हैं, वो नेचुरल एनर्जीज आ रही हैं। तो ये बहुत ही अच्छा एक सिग्नल है। और कहीं ना कहीं आपको कहा जा रहा है कि क्योंकि आपकी जो एक लाइट वर्किंग एबिलिटीज़ है, आप लोगों का भला करने के विषय में सोचते हैं, तो ये आपका बहुत ही अच्छी बात है और कहीं ना कहीं इसकी वजह से आपको ग्रोथ मिलने भी वाली है। तो कुल मिला के आज डिवाइन आपकी सहायता कर रहे हैं, जो भी कोई आप काम करना चाहते हैं उसमें डिवाइन आपको पूरी पूरी हेल्प कर रहे हैं और वो कुछ आपको गाइडेंसेस भी दे रहे हैं आपके इंट्यूशंस के माध्यम से, आपके थॉट्स के माध्यम से। तो अगर आपको कोई सकारात्मक विचार आ रहा है, किसी नए प्रोजेक्ट पे काम करने का विचार आ रहा है, या आपको फील हो रहा है आपको जॉब शिफ्ट करके दूसरी जगह अप्लाई करना चाहिए, तो आपको बिल्कुल करना चाहिए, क्योंकि कहीं ना कहीं जो आवाज़ है ये केवल आपकी नहीं है बल्कि पूरा यूनिवर्स आपकी सहायता कर रहा है। तो दोस्तों, ये आज एक से लेकर नौ मूलांक तक की रीडिंग। हम आशा करते हैं कि आप लोग हमेशा खुश रहें, आप लोग हमेशा स्वस्थ रहें, आप सभी का मंगल हो। अगर आपकी कोई भी क्वेरी है तो यहाँ दिए नंबर पर आप हमसे संपर्क कर सकते हैं। मिलूंगी आपसे हमारे अगले एपिसोड में, तब तक के लिए आप सभी के भीतर बैठे परमात्मा को।